आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज के सेशन में। मैं हूं आपका physics मेंटोर सचिन और आज हम चर्चा करने वाले हैं वेलोसिटी टाइम ग्राफ पर। बच्चों, जैसा कि लास्ट सेशन आपने जो है देखा होगा, उसमें हमने चर्चा की थी position time graph. Position time graph में हमने पढ़े थे बच्चों डिस्टेंस टाइम कर्व और डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ, जिसमें मैंने आपको बच्चों स्लोप और एरिया दोनों के बारे में बताया था। इसके स्लोप से क्या मिलता है और डिफरेंट टाइप्स के एक्सेलरेटेड, अनएक्सेलरेटेड और बच्चों डी एक्सेलरेटेड ग्राफ मैंने बच्चों वहाँ पर आपको जो बताए थे कि कहाँ एक्सेलरेशन है, कहाँ एक्सेलरेशन होगा, कहाँ वेलोसिटी इंक्रीज हो रही है, कहाँ वेलोसिटी बच्चों कांस्टेंट है, कब हमारा पार्टिकल रेस्ट में है। तो बच्चों मैंने उस लास्ट सेशन में हमारी जो है चर्चा हुई थी पोजीशन टाइम ग्राफ पर। तो बच्चों मेन कंसेप्ट क्या है, आप सबसे पहला वाला लेक्चर अगर आप मेरा देखोगे कि उसमें मैंने आपको graphs के बारे में सारा बेसिक डिटेल बताई थी। कोई भी ग्राफ आपको दिखाई देता है तो सिर्फ आपको दो ही चीज़ें सबसे पहले ध्यान में देनी है कि स्लोप और दूसरा बच्चों क्या, एरिया। तो स्लोप जब आप निकालते हो तो slope dy upon d x यानी कि change in y axis with respect to x axis का चेंज, और स्लोप होता है क्या बच्चों, tan theta. और साथ ही साथ अगर हम आगे बात करते हैं तो एरिया मैंने आपको बताया था दूसरा फैक्टर। और बच्चों ज़्यादातर बच्चों क्वेश्चन जो हमें JEE Mains या फिर नीट की बात करें तो बच्चों कन्वर्जन का क्वेश्चन मैं बार बार बोल रहा हूँ, कन्वर्जन का क्वेश्चन वहाँ पर काफ़ी आता है। Velocity time graph to AT graph, AT graph to VT graph, VT graph to XT graph या XT graph to VT graph, किसी का आपस में भी इंटर कन्वर्जन बच्चों ग्राफ वहाँ पर आ सकता है। अब ठीक है, कुछ बेसिक मैंने आपको बच्चों फंडे बताए थे कि अगर पावर 0 की ग्राफ की बात करें, पावर 1 की ग्राफ की बात करें, पावर 2 की ग्राफ की बात करें तो किस तरीके से हमें वो ग्राफ जो हमें ड्रॉ करने हैं। तो सबसे पहले वाला जो बच्चों मेरा वीडियो है, आप सबसे पहले उस वीडियो को आप ज़रूर देखें, तब आप इस सेशन को देखिए, क्योंकि ये मेरा थर्ड सेशन है graphs को लेके। और graphs के अभी मैं बेसिक ही समझा रहा हूँ। जैसे कि हमारा ये जो कोर्स है ये क्लास 11th foundation और जेई और नीट्स के लिए है, जेई और नीट एग्ज़ाम के लिए है। और आशा हमारी यही है कि हम आपको बेटर से बेटर बच्चों कंटेंट हम दें और आप आगे कहीं ना कहीं आप अच्छा जो है कहीं ना कहीं स्कोर करें, जिससे कि आपका कहीं सिलेक्शन हो, आपका नाम होगा तो आप डेफिनेटली हम भी आगे प्रमोट होंगे। और हम यही चाहते हैं कि आप अपनी लाइफ में अच्छा कंटेंट आपको मिले, जिससे कि आप अपनी लाइफ में आगे सक्सेस करें। चलो बच्चों स्टार्ट करते हैं वेलोसिटी टाइम ग्राफ। पढ़ा बहुत होगा और सबसे जो है सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बच्चों यही है VT graph, XT graph, VT graph और एक्सेलरेशन टाइम ग्राफ, तीनों में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बच्चों क्या है, हमारा वेलोसिटी टाइम ग्राफ ही है। ठीक है, तो वेलोसिटी टाइम ग्राफ के बारे में बच्चे जानेंगे। तो वेलोसिटी सबसे पहले तो मैं आपको बता चुका हूँ कि VT graph हो या XT graph हो या फिर बच्चों एक्सेलरेशन टाइम ग्राफ हो, तो इसमें हमें सबसे पहले क्या निकालना होता है, स्लोप निकालना होता है या फिर क्या निकालना होता है, एरिया। और स्लोप एरिया का कंसेप्ट आपको सभी को क्लियर होगा, ठीक है। तो स्लोप और एरिया का कंसेप्ट आप सभी को क्लियर होना चाहिए अगर आप इस सेशन को देख रहे हैं। नहीं आपको क्लियर है तो आप पहले मेरे पहले वाले जो वीडियो है बच्चों उस पर चले जाइए, then जो है हम <clears throat> इस वीडियो पर आगे जो है इस सेशन में आगे बात करते हैं। ये कुछ VT graphs मैंने लिए हुए हैं। तो VT graphs का बच्चों पहले हम बात करें तो वेलोसिटी टाइम ग्राफ जो होता है, वेलोसिटी टाइम ग्राफ जो होता है बच्चों, उसमें अगर हम बच्चों स्लोप की बात करते हैं तो स्लोप जैसे कि हम सभी बच्चे जानते हैं क्या होता है बच्चों, dy upon d x, यानी कि क्या होता है डिफ्रेंसिएशन, यानी कि change in y axis upon change in x axis, ठीक है। तो अगर ये VT graph हमें कोई दिया हुआ है, हमने कंसीडर कर लिया कि हमें एक VT graph बच्चों दिया हुआ है और ये VT graph आपको दिख रहा है कि पैरेलल टू है एक्स एक्सिस, इस एक्स एक्सिस के क्या है पैरेलल, यहाँ पर वाई एक्सिस में वेलोसिटी है तो वाई एक्सिस में वेलोसिटी आ गई बच्चों, और एक्स एक्सिस में यहाँ पर क्या है बच्चों टाइम है, तो dv upon क्या आ जाता है dt आ जाता है। और स्लोप का बच्चों फॉर्मूला tan theta भी होता है, जो थीटा एंगल किससे बनता है, थीटा एंगल किससे होता है विद एक्स एक्सिस, ठीक है। अब यहाँ पर एक्स की जगह कौन सा एक्सिस है, टाइम एक्सिस, तो यहाँ किसके साथ होगा ये विद टाइम एक्सिस। तो यहाँ टाइम एक्सिस से जो भी बच्चों एंगल बनेगा थीटा, उसका अगर हम टेंजेंट ले लें तो क्या कहलाएगा बच्चों, स्लोप कहलाएगा, है ना। तो यहाँ पर अगर हम बात करते हैं इसका slope of VT graph, VT graph का स्लोप की बात करें तो बच्चों VT graph का स्लोप यहाँ पर आता है क्या बच्चों, dv upon dt, यानी कि change in y axis upon change in x axis. Y axis में हमारे पास वेलोसिटी है, एक्स एक्सिस में हमारे पास टाइम है, तो यह आ जाता है किसके, tan theta के इक्वल। और बच्चों चेंज इन वेलोसिटी क्या होता है with respect to time, that is called acceleration, यानी कि रेट चेंज जो होता है वेलोसिटी का वो क्या कहलाता है, एक्सेलरेशन। तो जब भी हम स्लोप निकालते हैं किसका, VT graph का, स्लोप ऑफ VT graph, तो बच्चों हमें क्या देता है वो dv upon dt, या फिर बच्चों क्या tan theta किसके इक्वल होगा बच्चों, वो एक्सेलरेशन के इक्वल होगा, ठीक है। मैं समझता हूँ ये सभी को कंसेप्ट क्लियर होगा कि स्लोप जब आप बच्चों निकालने हो मेरे प्यारे बच्चों, जब आप स्लोप निकालोगे तो आपको VT graph के स्लोप से क्या मिलेगा, एक्सेलरेशन मिलेगा। चमका नहीं चमका, ठीक है, इसको माइंड में डाल लो और <clears throat> then चलते हैं बच्चों आगे की तरफ। नेक्स्ट हम इसमें निकालते हैं बच्चों क्या, area. Area under the VT graph अगर आप बच्चों निकालते हो, area under the VT graph, हमें ये वाला एरिया निकालना है। और जैसा कि मैं आपको पहले भी बता चुका हूं बच्चों, अगर ऊपर वाला एरिया निकालते तो कहां तक चला जाएगा, इन्फिनिटी तक। हमें ये बाउंडेड एरिया निकालना जो कि टाइम एक्सिस तक क्या हो रहा है, बाउंड हो रहा है, यानी कि ये एक जो एरिया होगा, तो area अगर हम बच्चों निकालते हैं अंडर the VT graph, ये मैंने एक एग्जांपल लिया हुआ है just, area under the VT graph अगर आप यहाँ पर निकालते हो तो जैसे कि अगर ये रेक्टेंगल होगा तो कितना आ जाएगा बच्चों, लेंथ इंटू ब्रेथ, यानी कि यहाँ पर वेलोसिटी इंटू टाइम हो जाएगा। तो बच्चों वेलोसिटी इंटू टाइम यहाँ पर क्या होगा बताइए, वेलोसिटी इंटू टाइम क्या होता है बच्चों, वेलोसिटी इंटू टाइम यहाँ पर क्या मिलेगा, आपने पढ़ा है बच्चों वेलोसिटी होता है रेट चेंज ऑफ किसका भैया, डिस्प्लेसमेंट का। तो वेलोसिटी इंटू टाइम आप कर दोगे तो यहाँ पर क्या मिलेगा हमें, डिस्प्लेसमेंट मिलेगा, ठीक है, क्या मिलेगा, डिस्प्लेसमेंट। तो जब भी ये बच्चों हम इसका एरिया निकालेंगे, area under the VT graph आपको क्या देगा, यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट देगा, ठीक है। Area under the VT graph से हमें मिलने वाला है क्या, डिस्प्लेसमेंट। यानी कि जब भी हम VT graph का एरिया निकालेंगे तो हमें वहां से क्या मिल जाएगा, डिस्प्लेसमेंट। अच्छा एक चीज़ और है, रटने की कोशिश ना करें, यहाँ पर मैंने डायरेक्टली लेंथ इनटू ब्रेथ लिख दिया क्योंकि बच्चों इसका जो आप शेप देखो जस्ट लाइक क्या बन जाएगा, यहाँ पर रेक्टेंगल बन जाएगा। रेक्टेंगल क्यों लिया, क्योंकि कुछ बच्चे सोच रहे होंगे स्क्वायर देखने में लग रहा है। बच्चों अगर ये लेंथ और ये लेंथ इक्वल नहीं है तो ये क्या लोगे आप, रेक्टेंगल लोगे, सभी बच्चे जानते होंगे। Then एक और मैंने यहाँ पर बच्चों ग्राफ लिया हुआ है, आप देख रहे होंगे। तो इधर हमने ले लिया क्या, वेलोसिटी, ठीक है, इधर वेलोसिटी और ये इधर ले लिया क्या, टाइम। तो ये VT graph आपको दिया हुआ है। इस VT graph की अगर हम बात करें, ठीक है, तो इस VT graph पे बच्चों अगर हम स्लोप निकालते हैं, ये इसका एंगल है जो किससे बन रहा है, टाइम एक्सिस से बन रहा है। तो अगर हम बच्चों यहाँ पर tan theta यानी कि स्लोप निकालते हैं, that is equal to the perpendicular upon base. तो परपेंडिकुलर में बच्चों वेलोसिटी चल रही है, बेस में क्या चल रहा है, टाइम। तो यहाँ से भी क्या मिलेगा आपको, एक्सेलरेशन। यानी कि जब भी हम स्लोप निकालते हैं VT graph का तो हमें क्या मिल जाता है, एक्सेलरेशन। और हम इसका एरिया निकालेंगे तो बच्चों किसका एरिया होगा, एरिया ऑफ ट्राइंगल। तो हम किसका एरिया निकाल रहे हैं, हम यहाँ पर ट्राइंगल का एरिया निकाल रहे हैं, जो कि सभी बच्चे जानते होंगे हाफ बेस इंटू कितना होता है, हाइट। और यहाँ पर बच्चों बेस में चल रहा है टाइम और हाइट में यहाँ पर क्या है, वेलोसिटी है, ठीक है। हाइट में यहाँ पर क्या है, हाइट में यहाँ पर है वेलोसिटी। तो हाइट में यहाँ वेलोसिटी है और ये यहाँ पर बेस में क्या है, यहाँ पर टाइम। तो इस तरीके से आप जो इसका एरिया जब भी आप निकालोगे तो इसके एरिया से हमें क्या मिल जाएगा यहाँ पर, यानी कि डिस्प्लेसमेंट। तो इसका जो भी एरिया है, ये हमें एरिया जो देगा, ये एरिया किसके इक्वल होगा, एरिया हमें देगा क्या बच्चों, डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। चलो ये तो बेसिक है क्योंकि हमें basic level to top level पहुंचना है, इसलिए अभी काफ़ी सारी चीज़ें जाननी है, मैं तो बिल्कुल बेसिक से यहाँ बात कर रहा हूँ। Then आगे चलते हैं बच्चों, वेलोसिटी टाइम ग्राफ हम पढ़ रहे हैं। तीन ग्राफ मैंने आपको बताए थे कि काइनेमेटिक्स में हम तीन ग्राफ पढ़ेंगे यहाँ पर।
Position time graph, velocity time graph और एक्सेलरेशन टाइम ग्राफ, ठीक है। और <clears throat> ये देखो कुछ graphs मैंने यहाँ पे ड्रॉ किए हुए हैं। ये VT graph मैंने लिया एक, इस VT graph में आपको बताना है कि यहाँ पर एक्सेलरेशन कैसा है, कांस्टेंट है, यूनिफॉर्म है, नॉन यूनिफॉर्म है, तो कैसा पता लगाएंगे इसका जानते हैं। पहले आप ये देखिए, ये ग्राफ इस पॉइंट से बच्चों स्टार्ट हो रहा है, जिस पॉइंट से स्टार्ट हो रहा है यानी कि इसके पास कुछ ना कुछ पहले से ही क्या है, वेलोसिटी है। That means इसके पास जो इतनी वैल्यू है ये कहलाएगी इसकी क्या, इनिशियल वेलोसिटी, ठीक है। यानी कि इस बॉडी के पास पहले से ही कुछ ना कुछ क्या थी, इनिशियल वेलोसिटी थी। फिर हमें स्लोप निकालना है इस ग्राफ का, जो हमें ग्राफ दे रखा है इसका हमें बच्चों स्लोप निकालना है। तो स्लोप बच्चों आप सभी बच्चे जानते हो, change in y axis upon x axis, यानी कि वाई पर वेलोसिटी है और एक्स पे क्या है, टाइम। तो dv upon dt that is equal to tan theta. तो हमें क्या कर लेना है, यहाँ पर थीटा को देखना है। तो अगर हम एक्स एक्सिस के बच्चों पैरेलल लाइन खींचेंगे तो यहाँ पर ये थीटा जो आप देखोगे, इस थीटा की वैल्यू बच्चों यहाँ पर क्या है, कांस्टेंट है। तो इस ग्राफ में आप देख रहे हो थीटा क्या हो गया बच्चों, यहाँ पर कांस्टेंट हो गया, और थीटा कांस्टेंट हो गया यानी कि tan theta, यानी कि इसका स्लोप कांस्टेंट हो गया, और स्लोप से इसके क्या मिलता है बच्चों हमें, एक्सेलरेशन। That means यहाँ पर एक्सेलरेशन हमारा कांस्टेंट हो जाना है। क्यों कांस्टेंट हो जाना है, क्योंकि थीटा की वैल्यू कंटिन्यूसली क्या है, सेम है। थीटा यहाँ पर सेम हुआ और थीटा सेम होने से हमारा स्लोप कांस्टेंट हुआ, और इसके स्लोप से वीटी ग्राफ के स्लोप से हमें क्या मिलता है बच्चों, एक्सेलरेशन मिलता है। इसलिए यहाँ पर एक्सेलरेशन कांस्टेंट है। तो इस ग्राफ में हम कह सकते हैं कि यहाँ पर एक्सेलरेशन कैसा है, यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन है, ठीक है बच्चों, कैसा है, यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन है। और इसकी वेलोसिटी आप देखोगे कंटिन्यूसली कैसी है बच्चों, पॉजिटिव है, यानी कि इसकी वेलोसिटी क्या कर रही थी यहाँ पर, बढ़ रही है ऊपर की तरफ, बट लेकिन वो कैसी बढ़ रही है, वो इक्वल इंटरवल में बढ़ रही है, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन यहाँ पर कहलाएगा इस ग्राफ के अंदर। अब आपको फिर फर्दर आप देख रहे हो दूसरा ग्राफ है, ये ग्राफ आपको कर्व दिख रहा होगा, यहाँ पर स्ट्रेट नहीं है, ठीक है। अब एक चीज और है बच्चों, आप देखिए कि ये जो ग्राफ है स्टार्ट हो रहा है कहाँ से, जीरो से स्टार्ट हो रहा है, यानी कि यहाँ पर इसकी बात करें तो इनिशियल वेलोसिटी यहाँ पर इसकी क्या कितनी हो गई बच्चों, जीरो हो गई। इसकी इनिशियल वेलोसिटी यहाँ पर बच्चों कितनी हो जाती है, जीरो हो जाती है। फिर फर्दर दो ही चीज़ें हम ग्राफ में बच्चों निकालते हैं। अच्छा एक चीज़ मैं भूल गया यहाँ पर कि अगर हम इस ग्राफ के अंडर एरिया निकालते हैं तो बच्चों वो क्या आएगा, उसको भी जान लेते हैं, ठीक है। इस ग्राफ के अंडर आप एरिया निकालते हैं, एरिया अंडर वीटी ग्राफ अगर आप बच्चों निकालते हो तो area under the VT graph, इसके नीचे का आपको ये वाला एरिया बच्चों निकाल लेना है। और ये एरिया आप दो तरीके से निकाल सकते हो, इसको आप ट्रेपेजियम भी ले सकते हो, ठीक है, और साथ ही साथ ये भी कह सकते हो कि जी हम ट्रायंगल का एरिया निकाल रहे हैं और साथ रेक्टेंगल को ऐड कर दें तो भी बच्चों उसका आपको एरिया यहाँ पर मिल जाएगा, या फिर ट्रेपेजियम का आप एरिया निकाल देते हैं 1/2 sum of parallel side into base, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर इस वैल्यू को हम ले लेंगे, फाइनल वेलोसिटी हो जाएगी यानी कि v, ये वैल्यू हो गई u और ये क्या हो गया t।
ठीक है, आप इस तरीके से निकालते हो 1/2 sum of parallel side v plus u और इंटू बेस, बेस यानी कि यहाँ पर क्या है, टी है। इस तरीके से इसका क्या आपको मिल जाएगा बच्चों, एरिया मिल जाएगा। ठीक है, बट लेकिन इस वाले ग्राफ की अगर हम बात करें तो यहाँ पर अगर हम स्लोप देखते हैं, यहाँ पर एक्सेलरेशन कैसा है उसको जानते हैं बच्चों पहले। तो स्लोप जैसे कि हम जानते हैं, स्लोप ऑफ वीटी ग्राफ क्या देता है हमें, स्लोप ऑफ वीटी ग्राफ हमें क्या बच्चों देता है, एक्सेलरेशन। ठीक है, और that is equal to the tan theta या फिर change in y axis upon x axis, यानी कि वाई पे क्या है वेलोसिटी और एक्स पे क्या है टाइम, यानी dv upon dt यहाँ पर हो जाना है। अब हमें जानना है इसका स्लोप कैसा है, तो हम क्या करते हैं, एक्स एक्सिस के पैरेलल बच्चों लाइन खींच लेते हैं। ठीक है, और आप ध्यान से देखना कि यहाँ पर थीटा पर क्या इफेक्ट पड़ रहा है, क्या थीटा सेम है या इंक्रीज कर रहा है। आप ध्यान दीजिएगा तो यहाँ पर देखो थीटा यहाँ पर कम है, यहाँ थीटा और ज़्यादा बढ़ गया, that means यहाँ पर थीटा क्या करता जा रहा है, इंक्रीज कर रहा है। थीटा यहाँ पर क्या कर रहा है बच्चों, INC मतलब इंक्रीज कर रहा है। तो थीटा की वैल्यू यहाँ पर इंक्रीज गई, that means हमें tan theta बढ़ा, तो इसका मतलब यहाँ पर एक्सेलरेशन यहाँ पर क्या कर रहा है बच्चों, यहाँ पर इसका एक्सेलरेशन क्या कर रहा है, इंक्रीज कर रहा है। That means यहाँ पर एक्सेलरेशन कंटिन्यूसली क्या करता जा रहा है बच्चों, बढ़ता जा रहा है। ठीक है, तो इस ग्राफ का एक्सेलरेशन क्यों बढ़ा, क्योंकि आपने देखा कि थीटा की वैल्यू कंटिन्यूसली क्या होती जा रही है, बढ़ती जा रही है, इसलिए इस ग्राफ के अंदर एक्सेलरेशन कंटिन्यूसली क्या होता जा रहा है, इंक्रीज होता जा रहा है। अब एक बच्चा कहेगा सर आप इसका यहाँ डिस्प्लेसमेंट कैसे निकालोगे? बच्चों अगर हम इसके अंडर डिस्प्लेसमेंट निकालते हैं तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें यहाँ इंटीग्रेट करना पड़ेगा, हमें यहाँ पे एक स्ट्रिप लेनी पड़ेगी। क्या लेनी पड़ेगी बच्चों, हमें एक स्ट्रिप लेनी पड़ेगी और स्ट्रिप को उसे हमें क्या करना पड़ेगा, इंटीग्रेट करना पड़ेगा। उस स्ट्रिप को इंटीग्रेट करके ही बच्चों इसके अंडर का हमें एरिया निकलेगा। ठीक है, जैसे कि हमने एक स्ट्रिप ले ली, ठीक है, ये स्ट्रिप हमने यहाँ पर ले ली, इस स्ट्रिप का एरिया निकालेंगे, इसको मान लेंगे dt और इसको हम जीरो से लेकर जो भी यहाँ पर वैल्यू होगी वहाँ तक क्या कर देंगे बच्चों, उसको इंटीग्रेट कर देंगे। ठीक है, तो इस तरीके से हमें यहाँ पर क्या मिलेगा बच्चों, डिस्प्लेसमेंट यहाँ पर हमें मिलेगा। ठीक है, यानी कि dx equal to v into dt और x equal to integration v into dt और लिमिट यहाँ पर हम लगा देंगे वेलोसिटी की, जैसे कि इनिशियल जीरो है और फाइनल पॉइंट पर जो भी बच्चों हमें यहाँ पर वेलोसिटी होगी वहाँ तक की हम लिमिट लगा देंगे और v function होगा यहाँ पर किसका, टाइम का। ठीक है, v जो है हमें फंक्शन होगा किसका बच्चों, यहाँ पर टाइम का, तो वो हम यहाँ पर बच्चों रखेंगे और then उसको क्या करेंगे इंटीग्रेट, और हमें यहाँ से क्या मिल जाएगा, डिस्प्लेसमेंट मिल जाएगा। ये एक क्वेश्चन आपका अच्छे लेवल का क्वेश्चन बन जाता है। ठीक है, क्योंकि यहाँ पर थोड़ा सा क्या है, इंटीग्रेशन आ जाता है। ठीक है, Then चलते हैं बच्चों आगे। आप फिर फर्दर आपको एक ग्राफ आपको दिखाई दे रहा होगा। इस ग्राफ में ये डाउन साइड जा रहा है। पिछला वाला ग्राफ क्या था, वो अप साइड जा रहा था, और अप साइड जा रहा था आप क्या देख रहे थे, थीटा क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। तो डायरेक्टली मैं आपको एक बात बता दूं कि भैया जब ग्राफ ऊपर की कॉन्केविटी जब हमारी शिफ्ट है ऊपर की तरफ, तो उसका मतलब वहां पर स्लोप इंक्रीजिंग है। कैसा बच्चों, स्लोप वहां पर इंक्रीज होगा, ठीक है। जब ये कॉन्केविटी ऊपर की तरफ उठ रही है, that means हमारा जो थीटा है वो क्या करेगा, इंक्रीज करेगा। स्लोप उस ग्राफ का क्या करेगा, इंक्रीज करेगा। अगर हम बात करें बच्चों यहाँ पर कॉन्केविटी क्या हो रही है, डाउन हो रही है, that means यहाँ पर कॉन्केविटी का कंसेप्ट समझते हो। कॉन्केविटी यानी कि यहाँ पर जो ये कर्व है ये नीचे की तरफ शिफ्ट करता जा रहा है, that means यहाँ पर स्लोप डिक्रीज करेगा। और ये कौन सा ग्राफ है, वीटी ग्राफ। वीटी ग्राफ के स्लोप से आपको मिलेगा क्या, एक्सेलरेशन। क्या मिलेगा, एक्सेलरेशन मिलेगा। तो बच्चों यहां इस ग्राफ से आपको एक्सेलरेशन मिलना चाह रहा है। मैं तो ये कहता हूं कि आप एक्स एक्सिस के पैरेलल बच्चों लाइन खींच लो और एक्स एक्सिस के पैरेलल लाइन खींच के चेक करते चले जाओ कि भैया थीटा इंक्रीज कर रहा है, डिक्रीज कर रहा है, और आपको देख के क्लियरली आप देख के बता सकते हो कि इसका थीटा क्या कर रहा है, डिक्रीज कर रहा है। और बच्चों यहां पर जब इसका थीटा डिक्रीज कर रहा है, that means theta decrease कर रहा तो दोस्त स्लोप क्या कर रहा है यहां पर बच्चों, डिक्रीज कर गया, और स्लोप डिक्रीज कर दिया, that means यहां पर एक्सेलरेशन कैसा है इसका, डिक्रीजिंग है। इसका एक्सेलरेशन क्या ऐसा है, डिक्रीजिंग, that means यहां पर रिटार्डेशन हो रहा है, डी एक्सेलरेशन हो रहा है, ठीक है। यहां पर क्या हो रहा है, डी एक्सेलरेशन हो रहा है इस ग्राफ के अंदर, ठीक है। तो that means यहां पर थीटा कंटिन्यूअसली डिक्रीजिंग है, तो एक इस ग्राफ में कॉन्केविटी यानी कि कर्व शिफ्ट हो रहा है डाउनवर्ड, तो आप कह सकते हो इसका स्लोप बच्चों कैसा है, नेगेटिव होगा, क्योंकि यहाँ पर थीटा कंटिन्यूअसली क्या करता जा रहा है, डिक्रीज करता जा रहा है, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट ग्राफ फिर आपको दे रखा है वीटी ग्राफ। इस वीटी ग्राफ की अगर हम बात करते हैं तो बच्चों आप देख रहे हो कि ये ग्राफ इनिशियली यहाँ से स्टार्ट है, ठीक है, इस पॉइंट से स्टार्ट हो रहा है, तो ये इसके पास इनिशियल वेलोसिटी होगी, यानी कि इसके पास पहले से ये जो वेलोसिटी है ये इसकी क्या है, इनिशियल, क्योंकि इनिशियल पॉइंट इसका यहाँ पर है, तो इनिशियल पॉइंट यहाँ से चले और फाइनली हम यहाँ पहुँचे, तो ये इसका कौन सा पॉइंट हो गया, फाइनल पॉइंट हो गया। और फाइनल पॉइंट पर यहाँ पर क्या होगी बच्चों, फाइनल वेलोसिटी होगी, और फाइनल वेलोसिटी होगी तो यहाँ पर क्या मिलेगा, v। और आपको यहाँ देख रहे हो कि v की वैल्यू बच्चों x axis पे यानी कि y axis की वैल्यू x पे कितनी हो जानी है, जीरो जानी। यहाँ पर इसकी वेलोसिटी फाइनल कितनी है, जीरो, इसके पास इनिशियल वेलोसिटी कितनी है, u। अब बात आते हैं जी ग्राफ कौन सा बच्चों, कौन सा ग्राफ है, वेलोसिटी टाइम ग्राफ है। सर वेलोसिटी टाइम ग्राफ में हमने पढ़ा था कि इसके स्लोप से क्या मिलता है, एक्सेलरेशन मिलता है। क्या मिलता है बच्चों, स्लोप इक्वल टू क्या बच्चों, एक्सेलरेशन, और एक्सेलरेशन इक्वल टू बच्चों कितना, tan theta. तो आप क्या करेंगे यहां पर, एक्स एक्सिस के पैरेलल आप लाइन खींच लीजिए और आप फाइंड करेंगे कि थीटा यहाँ पर कैसा है, ग्रेटर देन 90 है। थीटा यहाँ पर क्या है बच्चों, ग्रेटर देन 90, और ग्रेटर देन 90 है तो क्वाड्रेंट कौन सा पहुंच गया बच्चों, सेकंड। और सेकंड क्वाड्रेंट में tan की वैल्यू ध्यान देना, बहुत कंसेप्ट वाली बात है, theta greater than 90 second quadrant है, सेकंड क्वाड्रेंट में पहुंच गया तो that means tan की वैल्यू कैसी होगी, नेगेटिव, और tan की वैल्यू नेगेटिव होगी that means acceleration यहाँ पर कैसा आ गया, नेगेटिव आ गया। बट लेकिन बात पकड़ने वाली ये है कि थीटा कांस्टेंट चल रहा है, that means इसका एक्सेलरेशन नेगेटिव तो है बेटा, पर है क्या, यूनिफॉर्म। ठीक है, है कैसा, यूनिफॉर्म है, क्योंकि थीटा यहां पर कांस्टेंट है, थीटा कांस्टेंट है, थीटा ग्रेटर देन 90 है, इसलिए स्लोप इसका कैसा हो गया, नेगेटिव हो गया। और स्लोप से क्या मिलता है, एक्सेलरेशन, तो एक्सेलरेशन नेगेटिव, that means इसका एक्सेलरेशन कैसा है, कांस्टेंट है थीटा, तो एक्सेलरेशन इसका कैसा है, यूनिफॉर्म। ठीक है बच्चों, कैसा है, यूनिफॉर्म। नोट डाउन करते रहेगा, पॉइंट है, ट्रिकी पॉइंट्स को सभी को नोट डाउन करना है। ठीक है, सभी ट्रिकी पॉइंट्स आपके पास नोट डाउन होने चाहिए, तभी क्वेश्चन कर पाएंगे। ठीक है, चलो इतनी बात समझ में आती है। Then आगे चलते हैं, कुछ और नए क्वेश्चन लेते हैं। अब देखिए यहाँ पर ये क्वेश्चन है कि <clears throat> वीटी ग्राफ आपको फर्दर आपको दिया हुआ है, और ये बता दूं मैं XT graph, VT graph, AT graph बच्चों पढ़ रहे हो ना, तो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट हमारा वीटी ग्राफ ही है। कौन सा है, वीटी ग्राफ। और कन्वर्जन भी बच्चों सबसे ज्यादा कन्वर्जन वीटी ग्राफ से आपको मिलेंगे, VT to AT, आपका VT to XT आ सकता है। तो इसलिए भैया पावर 0, पावर 1, पावर 2 के ग्राफ क्लियर होने चाहिए। ठीक है, then <clears throat> ये आपको ग्राफ दिख रहा है, इनिशियल पॉइंट कहाँ आ गया भैया, इसका इनिशियल पॉइंट यहाँ आ गया, तो that means initial velocity हो गई। फाइनल पॉइंट आपको यहाँ दिख रहा है, that means यहाँ पर क्या हो गई, फाइनल वेलोसिटी हो गई। अब ये किस तरह की कंडीशन बन रही है कि किस तरह का, इस तरह का कोई एग्जाम्पल आप बताइए क्या हो सकता है। इनिशियल वेलोसिटी इसके पास है, पर लेकिन आप देखो कंटिन्यूसली क्या है, ये नेगेटिव वेलोसिटी की तरफ क्या कर गया ये बच्चों, फाइनल वेलोसिटी इसकी कैसी हो गई, नेगेटिव हो गई, यानी कि इसकी वेलोसिटी यहां पर आकर जीरो भी हुई है, यहां पर इसकी वेलोसिटी जीरो भी हुई है, और उसके बाद कैसी हो गई बच्चों, नेगेटिव हो गई। अगर मैं इसके स्लोप की बात करता हूं तो आप क्या देखोगे भैया, इसका स्लोप क्या है, greater than theta, greater than आएगा 90, और स्लोप इक्वल टू क्या होता है, tan theta, और स्लोप से हमें क्या मिलता है बच्चों, एक्सेलरेशन। तो that means ये कैसा हो गया यहाँ पर, अगेन फर्दर इसका एक्सेलरेशन क्या हो गया बच्चों, नेगेटिव हो गया, एक्सेलरेशन नेगेटिव हो गया, that means, और थीटा कांस्टेंट चलेगा इसका, ठीक है, थीटा क्या है यहाँ पर कांस्टेंट, तो यानी कि इसका एक्सेलरेशन भी क्या है, यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन है, ठीक है। और फाइनल वेलोसिटी की अगर हम बात करें तो फाइनल वेलोसिटी आप देख रहे हो, फाइनल वेलोसिटी वो भी कैसी है बच्चों, नेगेटिव है, ठीक है। फाइनल वेलोसिटी कैसी है यहाँ पर, नेगेटिव आ जाती है, ठीक है। मैं समझ रहा हूँ सभी कंसेप्ट आपको चमक रहे होंगे, सभी कंसेप्ट आपको क्लियर हो रहे होंगे, ठीक है। और कंटिन्यूसली आप जो बच्चों कंसंट्रेशन बना के रखिए। फिर फर्दर एक अगला ग्राफ मैंने यहाँ पे लिया हुआ है, वीटी ग्राफ है, और इस वीटी ग्राफ से आपको दो चीज़ें मैं आपको निकालने के लिए बोल रहा हूँ भैया। यहाँ से अगर हम बात करते हैं यहाँ से डिस्टेंस की, तो भैया डिस्टेंस की अगर हम बात करें, मैंने बोला कि ये रीजन 1 2 3 और ये 4। तो अगर मैं बच्चों यहाँ पर डिस्टेंस की बात करता हूँ तो डिस्टेंस भैया कैसी क्वांटिटी है, स्केलर, ठीक है। डिस्टेंस कैसी क्वांटिटी है, स्केलर। तो जब आप डिस्टेंस निकालते हैं तो इस ग्राफ का, वीटी ग्राफ का क्या निकालना होता है, एरिया। क्या निकालना होता है बच्चों, हमें एरिया निकालना होता है। तो भैया जब हम डिस्टेंस निकालेंगे तो एक्चुअल पाथ ट्रेवल्ड होता है, तो इसलिए भैया आपको एरिया सभी का लेना पड़ेगा। एरिया 1 प्लस एरिया रीजन 2 का, एरिया रीजन 3 का, प्लस एरिया रीजन 4 का, ठीक है। चारों के एरिया निकालिए, ऐड कर दीजिए, क्या मिल जाएगा, डिस्टेंस मिल जाएगा। डिस्टेंस कांट बी नेगेटिव, ध्यान रखना, total path length can't be negative, path length negative नहीं हो सकती, डिस्टेंस नेगेटिव नहीं हो सकता। कैसी क्वांटिटी है बच्चों, डिस्टेंस स्केलर है। कैसी क्वांटिटी है, स्केलर है, इसलिए कांट बी नेगेटिव। अब बात करते हैं डिस्प्लेसमेंट की, ठीक है। डिस्प्लेसमेंट की जहां कुछ राज छुपे हुए हैं, तो डिस्प्लेसमेंट कैसी क्वांटिटी है, सभी बच्चे जानते हैं, वेक्टर है जी। कैसी क्वांटिटी है बच्चों, वेक्टर है। तो जब हम वेक्टर क्वांटिटी ले रहे हैं तो भैया पॉजिटिव, पहले वाला पॉजिटिव है, दूसरा वाला नेगेटिव है, तो आप नेगेटिव ले लोगे, और तीसरा वाला पॉजिटिव है तो उसको पॉजिटिव लोगे, एरिया प्लस 3, और फोर्थ वाला नेगेटिव है तो उसको आप नेगेटिव लोगे। यानी कि area 1 minus area 2 plus area 3 minus area 4। और अगर बच्चों ये सारे एरिया बराबर हैं, इनके क्या बोलते हैं, ये टाइम इंटरवल्स इक्वल हैं, तो डिस्प्लेसमेंट क्या आ जाना है, जीरो आ जाना है। ये ध्यान रखना, डिस्प्लेसमेंट क्या आ जाएगा तब जीरो हो जाएगा इस वाले केस में, ठीक है। अगर हम 1 2 3 लेते, 1 2 3 लेते तो 1 पॉजिटिव माइनस 2 होता, प्लस 3 होता, तब जीरो यहाँ पर नहीं आएगा, ठीक है। इतनी बात समझ में आती है। चलते हैं आगे। ये फिर फर्दर हमें एक स्पीड टाइम ग्राफ दे रखा है। वेलोसिटी टाइम ग्राफ की बात करें तो वेलोसिटी कैसी क्वांटिटी है बच्चों, वेक्टर क्वांटिटी है। अब हमें दे रखा है यहाँ पर क्या, स्पीड टाइम ग्राफ। और स्पीड भैया कैसी क्वांटिटी बच्चों, स्केलर। स्पीड कैसी क्वांटिटी है, स्केलर क्वांटिटी है प्यारे बच्चों। तो यहाँ पे हमने स्पीड टाइम ग्राफ लिया हुआ है, और ये स्पीड टाइम ग्राफ आप देखिए ये रिप्रेजेंट कर रहा है कि इसके पास पहले से कुछ ना कुछ स्पीड थी और वो स्पीड कंटिन्यूसली घटती जा रही है, डिक्रीज होती जा रही है, डिक्रीज होती जा रही है, और यहाँ पर टाइम एक्सिस पे मैच करके that means यहाँ पर स्पीड इसकी कितनी होगी ग्राफ में बच्चों, जीरो हो जाती है। और जीरो हो जाने के बाद फिर इंक्रीज करती जा रही है, इंक्रीज करती जा रही है, और फिर टॉप पर वहीं पहुंच गई जितनी थी।
अब ऐसा कोई एग्जाम्पल बता दो कि ऐसा एग्जाम्पल कहाँ हो सकता है, कब आ सकता है। आप देख रहे हो कि स्पीड पहले घटी है, फिर जीरो हुई है, फिर बढ़ गई है। सपोज करो आपके पास बच्चों एक सिंपल एग्जांपल, आपके पास एक बॉल है, आप उस बॉल को वर्टिकली ऊपर थ्रो करते हो <clears throat> तो जब हम उस बॉल को ऊपर की तरफ थ्रो करेंगे तो उसकी वेलोसिटी क्या हो जाएगी, डिक्रीज होती जाएगी, और टॉप मोस्ट लेवल पर वेलोसिटी कितनी हो गई, हाईएस्ट पॉइंट पर जीरो, इसलिए डिक्रीज होती गई, हाईएस्ट पॉइंट पर जीरो हो गई, और फिर जब वो नीचे आएगी तो उसकी वेलोसिटी बढ़ती जाएगी। और एक कमाल की बात क्या है कि <coughs> यहाँ पर एक्सेलरेशन जो होता है वो जी होता है, जो कि क्या रहता है, कांस्टेंट, इसलिए ग्राफ कैसा रहा बच्चों, ये स्ट्रेट लाइन। ठीक है, तो ये समझ में आया होगा सभी बच्चों को। तो स्पीड यहाँ पर क्या हो रही है, पहले डिक्रीज हो रही है, फिर यहाँ पर क्या हो रही है बच्चों, इंक्रीज हो रही है। यहाँ आ जाते हैं इस वाले केस में, यहाँ देख रहे हो तो आप स्पीड पहले यहाँ पर कितनी है, इनिशियली स्पीड कितनी है बच्चों, जीरो है यहाँ पर, और टॉप मोस्ट लेवल पर यहाँ पर क्या स्पीड इसकी हो गई क्या भैया, मैक्सिमम हो गई, और फिर स्पीड डिक्रीज हो गया, फिर यहाँ पर कितनी आ गई, जीरो आ गई। अब ऐसा कोई एग्जाम्पल कब हो सकता है कि अगर आपके पास एक बॉल है, उस बॉल को आप ऊपर से छोड़ देते हो सर्टेन हाइट से, तो बॉल जब वो नीचे जाएगी तो उसकी स्पीड क्या करेगी, इंक्रीज करेगी। तो यहाँ आप देख रहे हो उसकी स्पीड क्या करती जा रही है, इंक्रीज करती जा रही है, और जब वो नीचे जाके फ्लोर से कोलाइड करेगी, ध्यान से समझना, ध्यान से समझना, जब वो नीचे जाके फ्लोर से कोलाइड करेगी तो कोलिजन जब होगा तो उसकी स्पीड बच्चों प्रैक्टिकली कोलिजन के बाद घट जाती है। बट अगर हम बोलते हैं कि जी कोई एनर्जी उसकी लॉस नहीं हुई कोलिजन पर, यानी कि कहने का मतलब है अगर हमने कोई बॉल यहां से रिलीज करी तो वापस जब वो फ्लोर से कोलाइड करके वापस उसी हाइट पे नहीं आने की प्रैक्टिकली, क्योंकि वो कुछ ना कुछ अपनी एनर्जी लूज कर देगी, इसलिए ठीक है, ध्यान से सुनना। बट लेकिन अगर सभी हम मान के चलें कि वहां पर सभी अपोजिट फोर्स नेग्लिजिबल हैं, यानी कि अपोजिशन नेग्लिजिबल है, फ्लोर से कोलिजन के बाद उसकी कोई एनर्जी लूज नहीं हुई, तो that means जितनी हाइट से वो रिलीज करी गई, कोलिजन होने के बाद वापस वो बॉल सेम हाइट पर आ जाएगी। ठीक है, तो यहां पर क्या हुआ, जीरो थी, आपने छोड़ा ऊपर, जब वो फ्लोर से टकराई मैक्सिमम स्पीड से, कोलिजन होने के बाद फिर वापस वो वहीं आ गई, और जब वो सेम लेवल पर आएगी तो बच्चों उसकी स्पीड कितनी हो जानी है, जीरो, यानी कि वापस कोलिजन होने के बाद नीचे गई, बढ़ी, कोलिजन होने के बाद फिर वापस जब ऊपर आएगी तो डिक्रीज करती जाएगी, फिर टॉप मोस्ट लेवल पर कितनी हो जानी है, जीरो हो जानी है। ठीक है बच्चों, इसके बाद एक्सेलरेशन टाइम ग्राफ बच्चों हम पढ़ते हैं। यहाँ पर हमें दे रखा है एटी ग्राफ, और एटी ग्राफ की अगर हम बात करें बच्चों, यहाँ पर सिर्फ हम निकालते हैं एरिया। तो एरिया ऑफ एटी ग्राफ क्या होता है वो जानते हैं आप। मान लें सपोज करो हमने एक एटी ग्राफ लिया हुआ है, इसके नीचे का अगर हम एरिया निकालते हैं तो बच्चों ये क्या है, एक रेक्टेंगल बन जाएगा। तो रेक्टेंगल का एरिया आप निकालते हो तो वो होता है क्या भैया, लेंथ इंटू ब्रेथ, सभी बच्चे जानते होंगे। तो यहाँ पर हो जाएगा एक्सेलरेशन इंटू टाइम। और एक्सेलरेशन इंटू टाइम की बात करें बच्चों, एक्सेलरेशन आपने पढ़ा change in velocity upon change in time, यानी कि एक्सेलरेशन इंटू टाइम अगर आप करते हो तो यहाँ पर आपको मिलेगा क्या, चेंज इन वेलोसिटी। क्या मिलेगा हमें, चेंज इन वेलोसिटी। यानी कि जब भी हम एरिया निकालेंगे एटी ग्राफ का तो हमें यहाँ पर क्या मिलेगा, चेंज इन वेलोसिटी मिलेगी जब भी हम इसका एरिया निकालेंगे। एक बच्चा कहता है आपने सर ये तो बताया नहीं, इसका स्लोप क्यों नहीं निकाला। बच्चों अगर हम इसका स्लोप निकालते हैं, स्लोप ऑफ एटी ग्राफ, तो स्लोप ऑफ एटी ग्राफ क्या आएगा, यहाँ पर change in y axis upon change in x axis होता, तो यहाँ पर वाई पर क्या है एक्सेलरेशन है और एक्स पे क्या है टाइम है, जो कि कोई भी फिजिकल क्वांटिटी बच्चों नहीं होती। यानी dA upon dt अगर हम करते हैं तो कोई भी फिजिकल क्वांटिटी हमारी नहीं होती है, change in acceleration with respect to time, ठीक है, इसलिए हमने इसका स्लोप नहीं निकाला है, ठीक है। तो जब भी आपको एटी ग्राफ दिखाई देता है तो उसका सिर्फ क्या निकालेंगे आप, एरिया ही आपसे पूछा जाएगा, उसका एरिया हमें क्या देता है बच्चों, वेलोसिटी देता है। तो हमें एक बच्चों ये एटी ग्राफ हमें दिया हुआ है, इस एटी ग्राफ का अगर हम एरिया निकालेंगे तो बच्चों क्या है, सिर्फ एक ये ट्राइंगल है, तो आप सिंपली सभी बच्चे जानते हैं। और इसका जो एक्सेलरेशन है वो कैसा है बच्चों, यूनिफॉर्मली इंक्रीज कर रहा है, ठीक है। वो क्या है, एक स्ट्रेट लाइन है, तो इसलिए ये क्या कर रहा है, स्ट्रेट लाइन है, तो ये एक यूनिफॉर्मली क्या कर रहा है बच्चों, इंक्रीज कर रहा है। That means एक पर्टिकुलर इंटरवल पर पर्टिकुलर यहाँ पर क्या है, इसका एक्सेलरेशन हो गया। ऐसे ही अगर हम उतना ही इंटरवल आगे चलते हैं तो उतना ही एक्सेलरेशन हमें क्या होगा, आगे मिलेगा, ठीक है। तो इसका अगर आप एरिया निकालते हैं यहाँ पर एरिया अंडर एटी ग्राफ, तो यहाँ पर इस वाले ग्राफ के लेकर हम बात करें तो एरिया अंडर एटी ग्राफ ही आता है 1/2 बेस इंटू हाइट, बेस में टाइम है और हाइट में क्या है बच्चों, एक्सेलरेशन। तो डायरेक्टली आप इसे निकाल सकते हैं, ये तो बहुत ही ईजी है। ये हमें एक एटी ग्राफ दे रखा है, तो इस एटी ग्राफ में जब बच्चों हम यहाँ पर इसका एरिया लेंगे, एरिया ऑफ एटी ग्राफ जब हम इसका निकालते हैं तो बच्चों हमें क्या है, दो चीज़ें मिलेंगी। अगर हम वेलोसिटी की बात कर रहे हैं तो वेलोसिटी के लिए ये एरिया 1, ये एरिया 2, ये एरिया 3। तो अगर हम वेलोसिटी की बात करेंगे तो एरिया 1 का ले लेंगे और माइनस कर देंगे माइनस कर देंगे एरिया 2 का और प्लस एरिया 3 का, ठीक है। तो पहले का एरिया, फर्स्ट का एरिया प्लस हो जाएगा, ये माइनस हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, जब हम बात कर रहे हैं क्या वेलोसिटी की, क्योंकि बच्चों वेलोसिटी कैसी क्वांटिटी है, वेक्टर क्वांटिटी है, ठीक है। अगर हम बच्चों बात करेंगे स्पीड की, तो स्पीड की जब हम बात करते हैं तो एरिया फर्स्ट का प्लस एरिया बच्चों हमें सभी का क्या करना पड़ेगा, ऐड करना पड़ेगा, प्लस एरिया थर्ड का, क्योंकि ये कैसी क्वांटिटी है स्पीड, यहाँ पर ये क्वांटिटी है बच्चों स्केलर, ठीक है। तो बेसिक मैं समझ रहा हूँ आपको क्लियर हुआ होगा बच्चों। और इसी के साथ हमारा यहाँ पर एक graphs का सेक्शन, बेसिक जो सेक्शन था वो सब खत्म हो जाता है। नेक्स्ट जो क्लास होगी वो मैं PYQ class बच्चों यहाँ पर लेने वाला हूँ, यानी कि प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस, कुछ अच्छे अच्छे क्वेश्चंस मैं आपके साथ नेक्स्ट सेशन में बच्चों शेयर करने वाला रहा हूँ। और ऐसे क्वेश्चन जो NEET या JEE में बच्चों आ सकते हैं, और आप मेरे साथ बने रहिए। नेक्स्ट सेशन आपके लिए बहुत ही धमाकेदार होने जा रहा है, इसलिए आज इस सेशन को मैं बच्चों यहाँ पर एंड करते हैं। नेक्स्ट सेशन में फिर मिलते हैं। और हमारे जो भी बैचेस बच्चों हम स्टार्ट कर रहे हैं, नेक्स्ट बैचेस हमारे जो चलने वाले हैं class 11th foundation, class 12th foundation और ड्रॉपर्स बैच, जल्दी से जल्दी बच्चों आप इनमें एनरोल हो जाइए। और आपको कंटेंट बच्चों बढ़िया लगता है तो डेफिनेटली अपने फ्रेंड्स को बच्चों शेयर कीजिए, आप भी बढ़ो, आपके फ्रेंड्स भी आगे बढ़ें, यही हमारे जो है टारगेट है, हम बेटर से बेटर कंटेंट आपको दे पाएँ। Thank you, मिलते।